हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू आ चैनल ते लर्निंग जीशन आज हम लोग डिसकस करने वाले हैं 27 आफ जून 2020 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करेंट अफेर्स को सबसे पहले आपको बता दे हमारे सेशन किस तरीके से रहे का फर्स्ट आफ आल हम लोग कल की जो मोस्ट इंपॉर् इंपॉर्टेंट करेंट अफेर्स उनको डिसकस करेंगे तो चलिए अपने सेशन को स्चार्ट करते हैं विश फ्र फॉलोईंग इंटरनाशनल एयरपोर्ट हाथ बिकम दा फॉर्स एयरपोर्ट इंडिया तो गेट इंडिजिनियसली डेवलप एविएशन वेदर मॉनिटर इंडवल्ट किया जाएगा और ओर एयरपोर्ट जो है वहां अफॉप एपम गौड़ा इंटरनाशनल एयरपोर्ट कहां पे है यह हैं बैंगलूरु में यह हैंBuild lá it Green Airport Recognition Annual in Asia-Pacific Annual Green Airport Recognition 2020All Council International Award the highest platinum recognition award was given to Rajiv Gandhi International Airport Rajiv Gandhi International Airport highest platinum recognition award मिला था और यह alde दिया किस ने था एर बार्ट कने सब्सक्राणाराणाल ने अवाल्ड दिया था और बात के जब ये कुशी नगर एरपोर्ट है जो की उत्तर प्रदेश में है जिसको इंटरनाशनल एरपोर्ट का डेकलेरेशन कर दिया है कि या इंटरनाशनल एरपोर्ट वर्क करेगा कुशी नगर एरपोर्ट बात किज़ें कुशी नगर है का तो ये उत्तर प्रदेश में है ये हमारे कुछ जीदे हैं जो स्टाटिक के लिए इंपोर्टन होती है International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking is observed on 26th of June every year since 1987 Its theme for 2020 is यानि कि International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking ये हम कब मनाते हैं ये हम मनाते हैं 26th of June को 1987 से हम ये दिन मनाते हैं चले आ रहे हैं और इस बार 2020 में जो इस दिन की theme थी वो थी Better Knowledge for Better Cure Who among the following is or are among the 50 celebrated filmmakers and actors invited as the ambassadors of Toronto International Film Festival this year इस साल जो टो टोरंटो International Film Festival होने वाला है उसमें as ambassadors कि इनको बलाएगे इनमें से कौन है जिनको as ambassadors invite के गये हैं तो वो हैं प्रियंका चोप्रा अनुराक कश्यप यानि कि बोथ 2nd and 3rd बोथ 2nd and 3 पंकश त्रिपाची के अबर अगर हम बात करें तो पटना में एक खाडी मॉल है जिसके brand ambassador के रूप में पंकश त्रिपाची को अपॉइंट किया गया था हाली में Adidas की brand ambassador के रूप में मानुशी चिल्डर को अपॉइंट किया था और मानुशी चिल्डर ने यूनीरसेफ के साथ को लाबरेट किया था फॉर देड डॉट चालेंज who has been appointed as the president of Marleybone Cricket Club Marleybone Cricket Club के president के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है और इन्होंने रिप्लेस किया है कुमार संगा कारा को Claire Conor ने रिप्लेस किया और अब यह ऐसा 233 एर हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि Marleybone Cricket Club की कोई विमिन प्रेसिटेंट अपॉइंट हूँ है और इनका नाम है Claire Conor IBMC Financial Professionals Group in partnership with US Gold Currency Inc. and Blockfields introduced the world's first monetary gold bag to US gold digital currency in which of the following countries इस दुनिया के पहली monetary gold bag US gold digital currency यह कहां पर इंट्रोड्यूस की गई और इंट्रोड्यूस की गई इंडिया में इसको इंट्रोड्यूस किया गया हम बात करें अगर France की तो France के साथ इंडिया की कौन कौन सी exercise होती है France के साथ इंडिया की exercise होती है वारून, गरून और शक्ति यैने कि शक्ति वारून और वरून जो है इंट्या की फ्रांस की exercise है इंडिया की UK साथ जो defense exercise है वो कौन थी इंडिया की UK साथ है Army, Ajay Warrior और Indra Dhanush यह दोनों इंडिया की UK साथ defense exercise है इंडिया की Japan के साथ defense exercise कौन कौन सी है वो है धर्म गार्जिन, शिन्यो मैत्री और सहयोग काईजन यह है defense exercise है इंडिया and Japan की अच्छा एक अभी हाली में global vaccine summit रहती जिसको host किया था UK ने, UK ने जिसको host किया था World vitiligo, World vitiligo day is observed on vitiligo basically एक तरीकी skin disease होती है और यह जो day होता है, यह कब हम लोग कब मनाया जाता है, यह दिन मनाया जाता है, जून 25th of June को यह दिन मनाया जाता है अच्छे, Seafarers day होता है, वो कब मनाते है, वो भी 25th of June को हम मनाते है, Seafarers day और जो इसकी campaign रही इस बार की, वो थी Seafarers are key workers, Seafarers are key workers, Seafarers day की campaign ने, जून 25th को 23rd of June को हम लोग कौन कौन से दिन मनाते है, 23rd of June को हम लोग मनाते है, एक तो हम लोग मनाते है, UN Public Service day, एक हम लोग मनाते है, Olympic day और एक हम लोग मनाते है, International Redoes day यह कुछ दिन है, जो मना जाता है, 23rd of June को कपु नेस्थम श्कीम किस कि स्टेट ने लॉब्डेश किया तो वह स्टेट ने आंत्र प्रदेश नहीं स्कीम लॉट्ष के लिए इस स्कीम को लॉब्डेश ने लॉब्डेश के बात की जा तो इन्हों तमिल नाजु ने थंजवूर नेटीवर्क और आरमबवूर वुट्ट क्रेविंग इनको जी आई टाग मिला है और ये तमिल नाजु के गुड्स है प्रोजक्ट्स है और तमिल नाजु ने एक कोविड नाइचीन से रेलेटेज कमीटी बनाई थी जिसको हैट करने वाले थे आरबियाई के एक्स घवर्नन जिनका नाव है सीरंगा राजन तर तल ये ये इनोगरेट किया थे ये कहां इनोगरेट हुआ थे ये इनोगरेट हुआ थे तेलंगाना में इनोगरेशन कहुँआ थे दिलंगारना में इसका नाम है कंड़ा पो चम्मा था गर प्रोजेक्ट करनाचका की बात कर चाहिए तो करनाचका ने हाली में एक e-commerce company जितका नाम है Flipkart और इसके थ्रू क्या किया था करनाचका के जो mango farmers हैं उनको financially help ने इसके लिए online platform से mango sell करने की जो है initiative लिया था करनाचका government ने मेग संदेश एप और वरुनमित्र पोर्टल ये भी करनाचका government का है प्रानवायू प्रोग्राम बैंगलूरू में लॉंच हुआ था और ये बैंगलूरू करनाचका में प्रानवायू प्रोग्राम लॉंच किया गया था विच कांट्रि रिमें इन ग्रेल इस्ट फीनाचैल अक्शन न्न टास्कबोर्च पांट्री है पाकस्तान ही cooked करें पा की चिलीकिश लाइन्टिय में ते शेन्जा है यानी कि FATF की अंतर्गत एक मीटिंग हुई थी जिसका नाम है एक मीटिंग हुई थी जिसके अनिके फैनेशल आक्षिन टास्वोर्ड के अंतर ग्रूरेशन ग्रूप और यह मीटिंग किसके लिए थी जिसके कर दो था कि मनी लॉंट्रिंग से और फानांसिंग ञोफ टेलरि विज इनके साथ कौन से श्टेट के सीफ मिनिस्टर ने इनके साथ तो वो है नवीन पतनायक और ये उडीशा के चीफ मिनिस्टर है उडीशा के चीफ मिनिस्टर है इनको पीटा ही इंडिया ही एनिमल्स अबॉर्ड मी मिल चुका और इचा के गवर्णर है गनेशी लाग धर्मेंद्र प्रदान है मिनिस्टर ऑफ पेट्रोलियम और नाचरगाथ और मिनि मध्यप्रदेश ने अभी हाली में एक स्कीम थी जिसका नाम था निष्ठा विद्यूत मित्र स्कीम और यह विमन अमपामंच के लिए स्कीम को लॉंच के गया था और इसको कितने लॉंच के था मध्यप्रदेश योमेंट की स्कीम है निष्ठा विद्यूत मित्र स्कीम और ए स्टेटर्स देनी के बात कही थी करमीर मेडल्स तू पुलेस ओफिसर्स हुआ वोकिंग फॉर कोविड नाइटीन यह भी मद्य प्रदेश गवर्मन्ट की एक इनिशियेटिव है चरण पादुका कैम्पेइन हो गया और एफ आयार आपके द्वार हो गया यह सब मद्य प्रद वो मल्टि स्टोरी बिल्डिंग में जो है क्या कर सकती है और उत्तर प्रदेश ने हाली में बाल श्रमिक विद्या योजना जो है यह लांच की थी और यह इन्हों ने वर्ल्ड एगेंस शाइल लेबर जो की 12 जून को मना जाता उस दिन लांच की थी और राहत मित्र अबर जो कोविद आया प्ये भी उत्तर प्रदेश की यह अपस है और उत्तर प्रदेश ने के स्टार्ट फंड इस्टार्ट किया है इसमें इनों ने सिद्वी के साथ पार्टनर्शिप किये फो दे यंग एंट्रुनोंस अफ दे इस्टेट के लिए के लिए करला का एक घूम आभड़ाई करने के लिए के लिए एक प्लाटफornoं मेरी क twist ब्लवॉपर्म प्लाटफॉर्म इसका नाम है स्किल्सने ऑन्वारी किसम इंविल किया था यह यह अन्वील किया था किस ministry ने अन्वील किया था IBM के साथ तो ministry of skill development and entrepreneurship ministry का नाम है ministry of skill development and entrepreneurship बात किजाए ministry of social justice and empowerment यह कौन है ministry of social justice and empowerment है थावर्चंद कहलोथ और आहली में composite regional center जो है यह inaugurate कहा था यह उन लोगों के लिए center inaugurate किया गया था जो की disabled है और उनके skill development के लिए और उनके employment generation के लिए इस composite regional center को inaugurate किया था और यह जो है किसने इनागरेट किया था था थावर्चंद गहलोथ और अरजुद मुंटा ने ministry of labor and employment यह कौन है minister of state independent charge इनके पास for labor and employment इनका नाम है संतोष कुमार गंगवार और इनकी constituency है बरेली उत्तर प्रदेश होती है संतोष कुमार गंगवार की constituency बात करते हैं अगर हम लोग ministry of commerce and industry की तो minister of commerce and industry कौन है यह है प्यूश गोयल प्यूश कोयल है minister of commerce and industry और इनके पास दो मिनिस्ट्री है एक railway ministry भी यह समाल ले हैं और commerce and industry ministry भी इनके पास है और यह महाराश्री महाराज से राश्रभा MP भी है अच्छा अब हम अपने आंसर पर आते हैं जो है ministry of skill development and entrepreneurship इस किये कौन से minister है तो यह minister है महेंदरेनाथ पांडे और इनकी constituency है चंदौली उत्तर प्रदेश who among the following ministers have launched the e-blood services mobile app developed by the Indian Red Cross Society through video conferencing Indian Red Cross Society ने एक app developed किया है जिसका नाम है e-blood services और इसको किस ने launch किया कौन से minister ने जिसने इसको launch किया है वो है हमारे minister of health and family welfare जिनका नाम है Dr. Harshwardhan Dr. Harshwardhan क्या है यह है minister of health and family welfare and minister of science and technology and earth sciences और इनकी constituency है चाननी चौक डेली अमिश्चा minister of home affairs और इनकी constituency होती है नागपुर महाराष्ट नागपुर महाराष्ट नितिन गटकरी की constituency अच्छा निदिर करकड़ी ने अभी हाली में credit guarantee scheme launch की थी जिसका नाम है distressed assets fund subordinate debt for MSME और यह जो launch ही थी बिल्कुल latest है यह credit guarantee scheme है जिसका नाम है distressed assets fund subordinate debt for MSME और यह किसने launch ही थी हमारे MSME minister नितिन गटकरी इन्होंने ही launch की दिया था इसे मुख्य मंत्री मात्र पुष्टी उफार scheme have been launched by which of the following states state government to provide nutrition kids to pregnant and lactating moments यह निकि जो pregnant moments होती जो lactating moments होती उनके लिए क्या किया गया था उनके लिए इक scheme launch किया है जिसका नाम है मुख्य मंत्री मात्र पुष्टी उफार scheme और यह किस state government ने लाउच किया है त्त्रि ने इसको launch किया है बात की तिपुरा की तो इन्होंने राली में एक और scheme launch की तीady जिसका नाम है डिब्रु शिकोवा, नैशनल फार्थ और यह दोनों हाली में नियोजरि கें में रही इसलमें स्ट्रटिक πोईंच उफ और फ्य से यह important है मिजोरम ने क्या किया है मिजोरम ने हाली में स्पोर्स से को industry status दिया है industry status देने का मतलब यही होता है कि अब जू होगी स्पोर्ट सेक्टर की इस स्टेट में वैल्यू बढ़ जाएगी लोग इसमें इन्वेस्ट करने लगें एंप्लॉइमेंट जनरेट करेगा इस सक्टर तो मिजो यह ऐसा पहला स्टेट हो गया मिजोरम जिसने स्पोर्ट को इंडेस्ट्री स्टेटस दिया है विच स्टेट पंचायती राज डिपार्टमेंट विए फर्स्ट प्राइज अंडर ईपंचायत पुरसकार 2020 दिर्फाइज वस गिवन बाई यूनियन मिनिस्ट्री पंचायती राज उन्होंने क्या गया था एक अवार्ड दिया था जिसका नाम है फर्स्ट प्राइज कौन से स्टेट के स्टेट पंचायती राज डिपार्टमेंट को पहला प्राइज मिला था तो वह स्टेट हिमाचल प्रदेश के स्टेट पंचायती राज डिपार्टमेंट को पहला प्राइज मिला था यह पंचायत पुरसकार का इनको फर्स्ट प्राइज मिला था बात कि यह हैं नरेन सिंह तोमर के पाद कौन थी मिनिस्ट्री हैं यह हैं एक और और योजना जो है रौज की थी इसका नाम है पंचवटी योजना पंच्पटी योजना भी हमाचर प्रदेश इस स्टेट नहीं लॉंच किये थे विच कांट्री हाथ बिकम दे फॉर्स कांट्री इन वर्ल्ट तो डेवलप अ वहेकल माउंटेट अल्ट्रा वॉयलेट वॉयूम स्प्रेयर फॉर लोकस्ट कंट्रोल के लिए यह दुनिया की पहली कंट्री हो गई जिसने एक वहेकल माउंटेट अल्ट्रा लो वॉल्यूम स्प्रेयर को जो है इसको डवलप किया है और वह कंट्री कौन थी है इंडिया और बात किया जाए यूगांजा की तो यूगांडा म में सेट अप किया गया था दा अनुवल इंडिया टीबी ट्यूबर कुलोसिस रिपोर्ट विच इस रिपोर्ट के ताविक आफ पर दिस रिपोर्ट अमंग अंग नांग दा लाजर स्टेट्स विद मोर दन फिफ्टी राग पॉपलेशन विच विच फोलिंगांग इसमें इसमें भी हाली में फूप सेफ्टी इइंडेक्स पी आ मैंता किता बीहार के बारे में हम लोगे इसके कर चुके हैं कि अभी एक खाDhi ओल है ऐए बिहार में थाए खाडी इन्टा ये कि चीफ मिनिस्टर के लिए ऑजोय मैंता अच्च्चै HIV का बारे में film कुंतök नोगे हां माहराश्टरी के चीफ मिनिस्टर हैं और संजय कुमार है इनको भी अपॉंट किया गया है सेकेट्री महाराश्टी के रूप में संजय कुमार को हाली में अपॉंट किया गया है नीती आयोग and international transport forum of OECD jointly launch a decarbonization transportation in emerging economics project एक decarbonizing transportation DENNIS and uda week इसको launch किया है जाइनटी नीती आयोग ने और international port forum of OECD ने मिलके और इसमें यह पूछा जा रहा है कि . के सी यों कौन है तशी और अमिताफ कुमार कुमार कोई गता है तुढ करते हैं आज की मस्ट से इंप्टन करेंट कॉब को As part of the 6th International Yoga Day commemorations, the world's first yoga university outside India, named the Vivekananda Yoga University, has been launched in Los Angeles and was jointly launched by Minister of State for External Affairs V. Murali Dharan and Chairperson of Standing Committee on External Affairs P.P. Chaudhary during a virtual event held at Consulate General of India and New York, the first chairman of V.U. यानि की Vivekananda Yoga University in the Indian Yoga Guru named Dr. H.R. Nagendra पाद, यह हो रही है, इसमें बोला गया है कि as part of 6th International Yoga Day, जो हम लोगोंने मनाये था 21st of June को commemorations, उन दिन क्या हुआ था है, दुनिया का पहली Yoga University इंडिया के बाहर लॉंच हुई है, आफड़ साइड इंडिया लॉंच हुए है जिसका नाम है The Vivekananda Yoga University, का नाम important है, The Vivekananda Yoga University और यह लॉंच हुआ है यह लॉंच हुए है Los Angeles में इंपोर्टेंट है 이 स्को जून्चली लॉंच किया है Mr.你們 of State for vice an消 fakt NFL standard affairs, और एंड चेर पर्सन ऑफ स्टैंडिंग कमीटी और एक्स्टरनल अफेस्ट के स्टैंडिंग कमीटी के चैर्में जो है पीपी चौधरी इन्हों ने दोनों ने इसको क्या गया था इनौग्रेट किया था एक वर्चुल एवेंट पर जो है डूआ था कॉंसुलेट जनरल ऑफ इन्डिया नियू यूँ योख यह एक वर्चुल इवेंट इसमें ही इनौग्रेशन हुआ था और जो पहले चेर्मेन है इस यूनिवर्सटी के वह कौन है डॉक्टर एचार नागेंद्र तो एचार नागेंद्र यहां के पहले चेर्मेन इंपॉर्टिंट सिर्फ इतना ब और चेर्मेन भी एक बार देख लेते हैं क्योंकि यह पहले चेर्मेन है यहां के तो इनका नाम है डॉक्टर एचार नागेंद्री है योगा गुरू है इंडियन योगान गुरू है अच्छा बात कीजाए मिनिस्टर ऑफ एक्स्टरन अफेर्स की यूनियन सुबर्मनियन जैशंकर और यह जो सुबर्मनियन जैशंकर है यह राजय साब हैं एंपी है गुजरात से यून 27 यान की आज के दिन हम लोग कौन सा दिन मनाते हैं माइक्रो, स्मॉल और मिदियम साइज एंटरप्राइस दे यूवापे अ डिजिटल वॉलेट सॉलूशन आप है यह एक वॉलेट है बल्कि एक है डिजिटल वॉलेट सॉलूशन यह एक तरीका के अप्लिकेशन इसका नाम है यूवापे और यह किस ने लॉंच गेता है यह बैंक ने लॉंच के था हैं। पाटनर शुबिक यूओवापे यूवापें अनाम इसका है DRCCH जिटल वॉबॉले टेकtest के साइज वॉलेट हैं। और इसके MD and CEO है प्रेशान कुमार न्यूजिलांड और ऐस्ट्रेलिया और न्यूजिलांड विल होस्ट 2023 वोर्ल्ड वोमेन्स वोल्ड कप 2023 वोमेन्स FIFA है ये और इसको जो होस्ट करेंगी दो कांट्रीथ उनका नाम है उस्ट्रेलिया और न्यूजिलांड तो जो FIFA 2023 Women's World Cup होगा 2023 में उसको कौन होस्ट करेगा उसको होस्ट करेंगे दो कंट्री इनका नाम है Australia and New Zealand श्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉंफरेंसिंग के तुरू एक योजना लॉंच किये जिसका नाम है आत्म निर्भर उत्तर प्रदेश यह उसको लॉंच के गया है कि Migrant Workers के benefit के लिसको लॉंच किया है along with providing employment opportunities to Migrant Workers the local entrepreneurship will be promoted यानि कि यह तो Migrant Workers के employment पर तो यह काम करें कहीं साथ ही साथ जो लोकल एंट्योपनोर्शिप है उसको भी प्रमोट करेगी यह योजना यह रोजनिया का नाम इंपोर्टन है आत्म निर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार योजना और यह उत्तर प्रदेश के माइगरेंच वरकर्स के लिए इसको लॉंच किया है नरिन्द मुदी जी ने अपना जो है रिटार्मेंट चनाउंस कर दिया है सन्यास ले लिया है फ्रॉं इंटरनाशनल क्रिकेट से इन्होंने सन्यास ले लिया है दो वीर चक्र अवाल्टी और 1971 इंटो पार्प वर हीरो स्कॉंद्र लीडर परवेश जमास जी रिटायर है पास्टर रिसेंटल रिसे Nasa announced it will rename its headquarters after Mary W Jackson, the agency's first African American female engineer नासा की पहली African American female engineer जिनका नाम है Mary W. Jackson इनी के नाम के बाद अब नासा के headquarters का नाम रह गया यहां की पहली African American female engineer रही The National Green Tribunal formed a high-level committee to investigate the blowout of Assam se Baghjan Oil Well of Oil Interlimited on 27th May 2020. The committee is headed by Justice BP Kataa के former high court judge of UATI. The National Green Tribunal formed a high-level committee, which was a blowout of Assam se Baghjan Oil Well of Oil Interlimited on 27th May 2020. The committee formed a committee, which was the head of Assam se Baghjan Oil Well of Oil Interlimited on 27th May 2020. The United Nations International Day in Support of Victims of Torture is observed on June 26th. June 26th का हम कौन सा दिन मनाता है? United Nations International Day in Support of Victims of Torture. जो टॉर्चर के विक्टिम से उनके सपोर्ट के लिए दिन है. धियात का नाम है International Day in Support of Victims of Torture. और यह कब मनाया जाता है? जून 26th मैं जून 26th मैं जून से गुवार्टी के स्पहलिं थोड़ी सी मिस्टेक हो गई है? मैं करेक्ट कर लोगी. India has moved down three places to 77th rank in terms of money parked by its citizens and enterprises with Swiss Bank at the end of 2019. while the UK has retained its top position. As per the annual banking statistics 2019 released by the Switzerland Central Bank, Swiss National Bank, SNB. यानि कि basically according to the annual banking statistics 2019 जो रिलीस किया है Switzerland के Central Bank में जिसका नाम है Swiss National Bank. इसके इसाब से इंडिया की बीन प्रेसे से डाउन हो गया, गिर गया है पहले इंडिया की रैंक लास्ट या थी 73 और 73 या 74 रही थी लास्ट या और इस साल जो इसकी लास्ट इन डिसेंस 2018 में क्योंकि ये 2019 की रैंकिंग है और इंडिया के जो अब रैंकिंग है 77th rank in terms of money और enterprises with Swiss bank जो भी लोग है citizens of India है और जो भी enterprises है वो लोग जो money पाक करती ही Swiss bank में उसके basis पर रैंकिंग है और ये रैंकिंग अब के है at the end of 2019 के और इस 2019 के जो रैंक रही इंडिया की वो थी 77 और इसमें top जिसने किया है वो कौन थी top इसमें UK ने किया है UK ने top किया है UK retained its top position in order to provide adequate financial support to different business communities to overcome business challenges due to prevailing conditions the lieutenant governor of Jammu and Kashmir G.C. Murmu यानि के Girish Chandra Murmu has rolled out two customized loan schemes of Jammu Kashmir Bank namely two products started Jammu and Kashmir Bank Business Support Loan Scheme 2019-20 and Jammu Kashmir Bank Business Support Loan Scheme 2019-20 for hostels and guest houses basically क्या कह रहे हैं कि in order to provide adequate financial support to different business communities को adequate परियाप्त financial support देने के लिए business communities को और जो भी business challenges है उनको overcome करने के लिए जो कि अभी conditions चल रही है adverse conditions चल रही है इसमें जो भी problems challenges face करने पड़ते हैं इन business communities को उसको overcome करने के लिए जो lieutenant governor Jammu and Kashmir के जिनका नाम है गिरीश शंद्र मूर्मो जी सी मूर्मो इन्हों ने दो कस्टमाइज loan schemes Jammu and Kashmir Bank की launch की है रोल आउट की है इनका नाम है जे एंड के जे एंड के बैंक business support loan scheme 2019-20 and JNK bank business support loan scheme 2019-20 for hostels and guest houses तो यह दो जो है launch हिया है किनों गिरीश शंद्र मूर्मो जो की lieutenant governor Jammu and Kashmir के और बहुत की जाए और क्यों नाच किया गया है business communities को financial benefit देने के लिए और जो भी उनको challenges face करने पड़ने इस adverse time पे उसके लिए नाम इंपोर्टेंट बनता दोनों त्कीम का जमू कश्मीर bank business support loan scheme 2019-20 and Jammu and Kashmir bank business support loan scheme 2019-20 for hostels and the insurance regulatory and development authority of India has formulated a nine-member working group to suggest insurance products covering various risks involved in the use of remotely piloted aircraft system or drones the working group is headed by anjin did general manager of insure India new india assurance basically यह बात कर रहे है कि जो IRDAI है इन्हों ने जैसे कि हम जानते है आजकर drones की importance कितनी बढ़ गही है state governments और central governments ने कितना जादा drones को जो है कितना use किया है drones का जैसे की coronavirus के बीच में lockdown को inspect करने के लिए तो एक committee बनाई है IRDAI ने कि जिसके nine-member working group बनाया है जिससे कि suggest किया जासके एते insurance products को जो की cover करेंगी various risk को जो भी drones के related various risk होती है उनको cover up करने के लिए और यह जो working group है यह कौन head करेगा working group को head करेंगे अजन डे और यह कौन है general manager of new india assurance यह company के यह क्या है अजन डे यह general manager है और यह working group को head करेंगे अच्छा अभी हम लोग ने Swiss bank की बात की थी तो Swiss national bank का headquarter होता है जो यहां का headquarter होता है Zurich Switzerland में और जो यहां के chairperson उनका नाम है Thomas Jordan Thomas Jordan है Swiss national bank के chairperson के संजीता चानू को इस two time commonwealth games gold medalist and weightlifter will get Arjun Award for 2018 के संजीता चानू है जिनको जैसे कि अभी हम लोग ने हाली में news discuss कि दी इनको बरी किया गया था इनको अब क्या हुआ है 2018 के लिए Arjun Award मिलेगा इनको और यह किनका नाम के संजीता चानू और यह weightlifter है तो के संजीता चानू is the two time commonwealth games gold medalist and weightlifter will get Arjun Award for 2018 this comes after the international weightlifting federation cleared her doping test international weightlifting federation जैसे कि मैंने बताया कि हाली में इनको बरी किया था इनके doping charges अब clear हो चुके और अब इनको 2018 के लिए Arjun Award मिलेगा नाम है के संजीता चानू मनीपुर की है weightlifter है External Affairs Minister Subramaniam Jay Shankar participated in Russia, India, China foreign minister level virtual conference which was hosted by Russian foreign minister Sergey Lavrov in Moscow, Russia the meeting took place in the backdrop of ongoing border tensions between India and China जैसे कि हम जानते हैं बहुत टेंशन चल रही है जो भी गलवान वैली में चीज़ें हुई है जो भी तो इसके इसको देखते हुए इस ऐसे relations को देखते हुए इंडिया चाइने के जो भी टेंशन चल रही है उनके लिए एक मीटिंग हुई थी जिसमें External Affairs Minister जो हमारे हैं शुब्रमनियम जैसंकर इन्होंने पार्टिसपेट किया था रशिया इंडिया चाइना foreign minister level virtual conference हुई थी जो होस्ट की थी रशियन foreign minister ने जिनका नाम है सरगे लेवरोव और यह कहां हुच थी थी यह भी पूजल सकते किसने उचके Moscow Russia में यह मीटिंग होस्ट की थी Moscow रशिया ने मीटिंग होस्ट की थी तुब्रमनियम जैसंकर की बात करी है कौन है Minister of External Affairs and he is Rajya Sabha MP from Gujarat Gujarat से यह Rajya Sabha MP है Liverpool has won the English Premier League 2020 title Liverpool ने क्या जीता है English Premier League 2020 title and the football club has won first English top title in last 30 years और पिछले 30 सालों में यह पहला English top title जो इस football club ने जीता है Liverpool ने क्या जीत लिए has won the English Premier League 2020 Liverpool ने जीता है World No.1 Raneem L. V. Lili has announced her immediate retirement from professional squash World No.1 Raneem L. V. Lili है इनका नाम और यह किस से related है squash से और इन्होंने retirement announced कर दिया basically important इतना बनता है कि किस sports related exam में यह पूचा जा सकता है कि this person has announced her retirement recently and she was related to which of the following sports तो यह Raneem L. V. Lili she is related to squash Vini Mahajan a 1987 batch IS officer and appointed as the first women chief secretary of Punjab Vini Mahajan को Punjab की पहली women chief secretary के रूप में appoint किया गया है maha parwana has been announced by the government of Maharashtra to attach fresh investment in industries for project execution this plan will offer incentives and a single window clearance system जिसका नाम है जिसका नाम है जिसका नाम है घर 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 निगरानिया आट तो यह आट चेहरे नट संहें कंश्री में डटो एसमानिया तो इससे इससे रुबरे Statutory hmm जभ झायर से उंके हटने के लिए उनको कम करने के लिए कंव दोंट्लिय। किया है इंट्रिसी कीजिए almondoman ते क्संस्टार्स का कम आट totalन का Carbon करनाच का इसा पहला स्टेट हो गया है जो जिसने अमेंट किया है इंडस्रीज एक्ट फोर स्मॉल मीडियम आप लाज इंडस्केल इंडस्रीज के लिए महाराश्च गवर्मेंट ने क्या किया है एक तिलारी फोरेस्ट एरिया है जो की कहा है दोधा मार्क और समंतवडी रेंच में इन कोस्टल सिंदू दूर्ग इस्टिक इसको इनों क्या कर दिया है कंदर्वेशन रिजर्व एरिया डेक्लेयर कर दिया यह किस ने किया है महाराश्च ने डेक्लेयर किया तिलारी फोरेस्ट को स्टाटिक पॉइंट ओफ यूसम इसको याद रखेंगे आश्रा करते हैं आपको मारा सेशन पसंद आयोगा आज के क्लास में बस इतना ही कल हम फ दो